बाबा बेंगा की भविश्यवानी कि आने वला नया साल 2023 में आमरे धर्ती का भिनास हो जाएगा तो चलिए फटाफट शुरू करते हों और जानते हैं पुरी सच्चाई को बाबा बेंगा को एक अधिवत शक्ति का मालिक कहा जाता है जिससे हर कोई विश्वास करता है क्यूंकि उसकी भविश्यवानी कभी गलत साबित नहीं हुआ है बाबा बेंगा ने आज तक बैगानी की धर्ती से समंदिद और यूद जैसी हालातों के बारे में कई भविस्वानी पहले ही कर चुके है और अपनी मोत की भविस्वानी भी खुद बाबा नहीं किया था जिस साल और समय कब अपने मोद को लेकर भविसवानी बाबा भेंगा की अब तो आपको बता चली गया hoगा कि बाबा भेंगा कोन थे ठीक उषी था साझ 2023 में क्या होगा इसकी भविसवानी बाबा पहले कर चुके थे बाबा ने जो भविसवानी की है उसे अब ध्यान से सुनना, बाबा बताते हैं कि साल 2023 में धर्ती अपनी ओर्बीट यानि तक्षा से थोड़ी सी खिसक जाएगी, लेकिन धर्ती का बैलेंस में कोई फर्क तो नहीं परेगा, लेकिन धर्ती का जरा सी खिसक जाने से जलवाई में बड़ा बद्राव आ सकता है, अगर पुर्ती भी सुड़ी की तरह खिसकता है तो बड़े पैमाने में रेडियेशन और त्येज गर्मी शुरू हो जाएगा, अगर दूसरी तरह खिसकता है तो ठंड के साथ साथ आज के समय के मुकाबले राग अधिक लंबी हो जाएगी, इसके अलाबा शाल 2023 में सोलर सि शुरूआ तो हो जाएगी और पुर्टी भी बहले जैसी बातावाई न खो देगी, और भी कई बिनास काड़ी चीजे होंगी, इलक्टोर्निक चार्ज, मेगनेटिक फिल्स, रेडियेशन जैसी चीजे बढ़ जाएगी, जिसके कारण आसमान से कई करोर निउक्लियर बंब फटने जितना लाबा हमारे पृर्थिवी पर पढ़ना सुरू हो जाएगा, और इसी तरह धीरे-धीरे पृर्थिवी का बिना करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नॉटिफिक्रिक्सिन बेल को और पर सेलेट कर लेना तब तक मिलते हैं कोई और टॉपिक के साथ चाहिए